दोस्तों, गूगल दुनिया का सबसे बड़ा सर्च इंजन है और जहां पर हम बहुत सारी चीज़ें सर्च कर सकते हैं और उसके बारे में जान सकते हैं और अपनी नॉलेज बढ़ा सकते हैं। लेकिन दोस्तों, बहुत बार ऐसा होता है कि जब भी हम कोई आर्टिकल को पढ़ते हैं और गूगल पर कोई चीज़ सर्च करते हैं तो वो इंग्लिश में लिखा रहता है और उसको समझना कभी-कभी बहुत ज़्यादा हमें दिक्कतें आती है। तो इस वीडियो में आप जानेंगे कि अगर आप इंग्लिश का कोई आर्टिकल पढ़ते हैं ऑनलाइन तो उसको आपको कैसे अपनी लोकल लैंग्वेज मराठी, तेलुगु, बंगाल या फिर आपकी कोई भी लैंग्वेज है उसमें कन्वर्ट कर सकते हैं, या फिर आप उसको हिंदी में कैसे उसका मतलब जान सकते हैं। और पूरी की पूरी अगर आपको पूरा पढ़ना नहीं आता इंग्लिश में तो आपको कैसे उसको हिंदी में कन्वर्ट करना है बस एक चुटकी में, और इस वीडियो में आप जानेंगे। और साथ ही साथ में दोस्तों, अगर आप जॉब करते हैं ना या फिर फ्यूचर में जॉब करोगे तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि जब हम जॉब करते हैं तो वहाँ पर हमें ईमेल आती है और ईमेल का मतलब हमें कभी-कभी समझ में नहीं आता है, क्योंकि सारी जो ईमेल्स लिखी रहती है वो इंग्लिश में होती है और कुछ वर्ड्स हमें समझ में नहीं आते हैं या फिर पूरी की पूरी ईमेल समझ में नहीं आती है। लेकिन अब अगर आप ये सेटिंग करोगे जो मैं आपको बता रहा हूँ तो बस आप दो से तीन सेकंड में सारा मतलब जान पाएंगे। हेलो दोस्तों, मेरा नाम नवीन है, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Humsafar Tech. तो चलिए सीखते हैं।
जब भी दोस्तों हम गूगल पर कोई चीज़ सर्च करते हैं, जैसे मान के चले एग्जांपल के लिए मैंने योगा सर्च किया और यहाँ पर विकीपीडिया ये वेबसाइट है और ये बहुत बड़ी वेबसाइट है गाइस, जहाँ पर आपको बिल्कुल सही इन्फॉर्मेशन मिलती है। तो लेकिन यहाँ पर एक प्रॉब्लम है, मान के चले आपको उसको हिंदी में देखना है तो बहुत सारे वर्ड हमें समझ में नहीं आते हैं और हो सकता है कि आप अलग अलग वेबसाइट पर कोई आर्टिकल रीड कर रहे हो, कोई चीज़ को पढ़ रहे हो और आपको इंग्लिश के कुछ वर्ड को समझ में नहीं आता है, तो उसको हिंदी में कैसे समझना है बहुत ही आसान है।
और यार गाइस, आप एक चीज़ भूल जाते हो वीडियो को लाइक करना, तो यार फटाफट से एक लाइक ज़रूर कर दो।
आपको अपने लैपटॉप PC पर आपको क्रोम ब्राउजर ओपन करना है। अब आप सर्च करेंगे वेब स्टोर। आप सर्च करते ही आपके सामने जो पहली वेबसाइट है क्रोम वेब स्टोर, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। अब दोस्तों जिस तरीके से हमारे मोबाइल फोन पर गूगल प्ले स्टोर होता है एंड्रॉयड फोन के ऊपर, उसी तरीके से गूगल क्रोम पर यहाँ पर वेब स्टोर होता है, जो कि यहाँ पर एप्लीकेशंस काम करते हैं। अब यहाँ पर आपको ऑप्शन दिख जाएगा google translate का। हालांकि आप यहाँ पर भी सर्च कर सकते हैं, जैसे यहाँ पर मान के चलिए मुझे सर्च करना है google translate, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने सर्च किया google translate और यहाँ पर आपके सामने रिजल्ट आ जाएगा। अब दोस्तों ये गूगल का खुद का प्रोडक्ट है google translate और बहुत ही ट्रस्टेबल है, बहुत ही सिक्योर सेफ है, कोई दिक्कत नहीं है। इसके अलावा आपको थर्ड पार्टी application मिल जाते हैं, बट मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप google translate का यूज़ करें। क्लिक करेंगे और यहाँ पर ऐड टू क्रोम के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको ऐड extension के ऊपर क्लिक करना है। अब दोस्तों इसका फ़ायदा ये है कि यहाँ पर आपका गूगल क्रोम के ऊपर ही ऐड हो जाएगा। अब इसका यूज़ कैसे करना है तो आपको कुछ सेटिंग करनी है। यहाँ पर आप जाएंगे इस बॉक्स के ऊपर और यहाँ पर आपको नजर आएगा google translate. आप इसको पिन के ऊपर क्लिक कर देंगे। पिन का फायदा ये है कि google translate आपको यहाँ पर बाहर दिख जाएगा, ठीक है। अब आपको एक और सेटिंग करनी है, दोबारा आप जाएंगे यहाँ पर, अब आपको थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करना है और अब आपको यहाँ पर एक सेटिंग करनी है। आपको जाना है ऑप्शंस के ऊपर और यहाँ पर आपके सामने ऑप्शंस खुल जाएगा। हालांकि दोस्तों हो सकता है आपको एक से दो मिनट का टाइम भी लग जाए, तो आपको थोड़ा वेट करना है, तब आप ऑप्शंस पर जाएंगे और यहाँ पर आपको अपनी भाषा को सेलेक्ट करना है, जिस भी जिस भी भाषा में आप कन्वर्ट करना चाहते हैं, ठीक है। यहाँ पर बहुत सारे अलग-अलग लैंग्वेज हैं, बट हम इंग्लिश से हिंदी में समझना चाहते हैं तो हमने हिंदी सेलेक्ट कर लिया है और हम यहाँ पर इसको सेव कर लेते हैं। सेव करते ही हमारे ऑप्शंस यहाँ पर सेव हो चुके हैं। अब हम इसको करते हैं क्लोज और इसको भी करते हैं क्लोज। अब यहाँ पर हम इसको एक बार रिफ्रेश करते हैं और पेज रिफ्रेश होने के बाद आप देखिएगा यहाँ पर आप कुछ भी यहाँ पर मान के चलिए इस लाइन के बारे में जाना सेलेक्ट किया और यहाँ पर translate का ऑप्शन आ चुका ऑटोमेटिकली। हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप देखिएगा आ चुका है योग का सबसे पहले उल्लेख किया गया है। यहाँ पर इसका मतलब ये होता है, ठीक है। अब आप अगर इंग्लिश में जाना चाहते हैं कि इसका जो है आपको उच्चारण कैसे करना है, तो आप देखिए इसके ऊपर आपको यहाँ पर स्पीकर का एक ऑप्शन दिखेगा, आपको इसके ऊपर क्लिक कर लेना है।
Yoga is first mentioned. Yoga is first mentioned.
इसके अलावा हिंदी में आप अगर जानना चाहते हो आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे
योग का सबसे पहले उल्लेख किया गया है। योग का सबसे पहले उल्लेख किया गया है।
तो यहाँ पर आपको बहुत ही आसानी होती है इंग्लिश वर्ड को हिंदी में समझने में। तो देखिए आप किसी भी वर्ड को यहाँ पर इस इजीली जो है अपनी भाषा में सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि हिंदी के अलावा कोई और आपकी लैंग्वेज है तो आपको दोबारा इसके ऊपर क्लिक करना है। दोबारा सेटिंग पर जाएंगे और ऑप्शंस के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर अगर आपकी कोई दूसरी लैंग्वेज है, जैसे कि मान के चलिए यहाँ पर मराठी भी है, तो यहाँ पर मैं मराठी करूँगा, तो मैंने सेलेक्ट कर लिया है और मैं इसको सेव करूँगा। सेव हो चुकी है। अब इसको क्लोज करूँगा और यहाँ पर पेज को रिफ्रेश कर लेता हूँ और यहाँ पर मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ जिसको भी मुझे समझना है और यहाँ पर translate के ऊपर लेके जाऊँगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं मराठी में इसका मतलब ये होता है। तो इस तरीके से आप किसी भी लैंग्वेज में यहाँ पर जो है इंग्लिश वर्ड को translate कर सकते हैं और अपनी भाषा में समझ सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आपको google translate का अपने laptop PC के ऊपर यूज़ करना है।